दोस्तों नमस्कार। UPPCS 2022 का फॉर्म अंततः आ गया। सुबह ही चर्चा कर रहे थे कि अब समकक्षा, समकक्षता संबंधी जो प्रॉब्लम्स रहती थी वो हटा ली गई हैं। सीधे सीधे सारी जो भी एलिजिबिलिटी है दी हुई है, कहीं भी समकक्ष शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, इक्विवेलेंट का प्रयोग नहीं किया गया है। तो इस बात का आप ध्यान दीजिएगा कि अब आयोग से जो वैकेंसी आएगी समकक्षता संबंधी अब समस्या आपको नहीं रहेगी। दूसरी बात है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आज से शुरू होगा। Last date submission of online application 16 अप्रैल 2022 है। लेकिन मेरी आप लोगों को सलाह है, चूँकि अंत समय में बहुत दिक्कतें होती हैं, सर्वर सही नहीं रहता है, तो अभी आप 8-10 दिन के अंदर ही अपना जो है कंप्लीट कर लें। लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखिएगा। यहाँ पे कुछ बातें पहले ही स्पष्ट कर दी गई हैं और हर बार की जाती हैं, जैसे कि ये पूरा जो चौथा कॉलम है पढ़िएगा, the commission do not advise to candidate about their eligibility, therefore they should carefully read the advertisement and when satisfied about their eligibility as per condition, जो कंडीशंस दी हुई हैं एडवर्टाइजमेंट में, उसके अनुसार अगर आप एलिजिबिलिटी धारण करते हैं, शैक्षिक योग्यता धारण करते हैं, तभी आप फॉर्म भरें। ये साफ-साफ कहा गया है, ओनली then apply. ठीक है। और लास्ट लाइन सबसे महत्वपूर्ण है कि last date for submitting the application, अर्थात जो सबमिट करने की लास्ट डेट है 16 अप्रैल की, इसके पहले तक आपके पास जिस, जिस एलिजिबिलिटी को मांगा गया है, जैसे लॉ कर रहे हैं तो लॉ की डिग्री हो जानी चाहिए आपकी कंप्लीट, अर्थात उसका फाइनल ईयर का परिणाम आ जाना चाहिए। रिजल्ट आपके हाथ में हो ना हो, लेकिन परिणाम आ जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि इंस्टीट्यूट में रिजल्ट देने में कुछ देरी कर देते हैं, वो बात अलग है। लेकिन जो जहाँ भी ऑनलाइन या फिर जो परीक्षा परिणाम घोषित होते हैं, फाइनल ईयर के परीक्षा परिणाम घोषित हो जाने चाहिए लास्ट डेट के पहले। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो अब आयोग दंडित करेगा। साफ-साफ लिखा है उसने, सबसे पहले ही ऊपर ही दे रखा है इंपॉर्टेंट में, if at any stage it is found that the candidate has cancelled और misrepresented any desired या required information, his candidate may be cancelled and other appropriate action like debarment may be initiated against him. इसलिए 2021 में भी जो लोग डिग्री धारण नहीं किए हैं, सिर्फ ये सोच रहे हैं कि मेंस देने के लिए हम दे लें परीक्षा, तो उनके साथ एक्शन ले सकता है आयोग। ऐसा क्यों? क्योंकि वो किसी और का जो एलिजिबल कैंडिडेट है उसकी सीट को खतरा उत्पन्न कर रहे हैं।
बाकी जो लोग फर्जी प्रमाण पत्र या फिर रिजल्ट लगाते हैं उनके लिए भी एक लाइन है, चौबीसवीं ज़रूर पढ़ लीजिएगा। If it is found that a candidate has submitted any forged document, he या she will be debarred from all selections of UPPSC forever and action under relevant section of IPC will also be taken against him या हर। तो ये प्रमुखतया आप देखेंगे एलिजिबिलिटी संबंधी बहुत सारे बदलाव यहाँ पे, जैसा सुबह मैं जिक्र भी कर रहा था वीडियो में कि बड़े बड़े बदलाव एलिजिबिलिटी के संबंध में अभी आयोग कर रहा है। अभी कल प्रिंसिपल वाला जो था आपने देखा चार सौ उन्यासी लगभग स्टूडेंट्स को बाहर कर दिया गया, उनका एडमिट कार्ड ही नहीं जारी होगा क्योंकि उन्होंने जो एलिजिबिलिटी चाहिए थी, जो चाहिए था उसको दिया नहीं था या फिर वो उसके योग्य नहीं थे, लेकिन मेंस देना चाहते थे, फॉर्म अप्लाई किया था मेंस का। निराशा है कि ढाई सौ ही केवल पद हैं अभी, इन ढाई सौ में उनतालीस एस डी एम, तिरानवे डिप्टी एस पी, तो यूँ कहें कि अभी बहुत सारे डिपार्टमेंट से पद आए ही नहीं हैं। उम्मीद करिए कि आ जाएं, आएंगे तो परिणाम तक प्रीलिम्स के में भी ये पद बढ़ जाएं, लेकिन कुछ कहा नहीं सकता है, सरकार वही है, सोच वही है, तो अभी अगर सोच नहीं होगी तो बात अलग है। लेकिन जितनी भी पोस्ट आए, ये जो तिरानवे डिप्टी एसपी है और उनतालीस एसडीएम है, यही प्रेरणा के स्रोत रहते हैं आपके हर बार परीक्षा के। बाकी सब पदों की कोई परवाह नहीं करता है, हर कोई पूछता है डिप्टी एसपी कितना है, एसडीएम कितना है, तो वो पर्याप्त है, ठीक है। तो इसलिए आपको लगना है इन्हीं दोनों पदों के लिए। पीसीएस की परीक्षा आप केवल इन दो पदों को ध्यान में रखते हुए देते हैं, बाकी के पद भी होते हैं महत्वपूर्ण, लेकिन इन दोनों को आप सबसे ऊपर रखते हो तो उनकी संख्या पर्याप्त मात्रा में है। बाकी सब नियम कानून उसी तरीके से रहेंगे। और अगर कोई डाउट हो इस पर विस्तृत वीडियो फिर से बनाएंगे। और UPPCS प्रीलिम्स अब बिल्कुल देर नहीं करना है, बारह जून के लिए अगर कहीं जुड़े नहीं हैं तो nine four five three double seven five zero three nine WhatsApp है, nine four five three double seven five zero three nine WhatsApp number है, इस पर संपर्क करके हमारे क्रैश कोर्स से जुड़ सकते हैं। हालांकि डिटेल्स हम बाद में वीडियोस में देंगे, लेकिन देर मत करिए, बारह जून बहुत नज़दीक है। और न सिर्फ इस मटेरियल के माध्यम से आप पढ़ पाएंगे चीज़ों को, कंप्लीट कर पाएंगे, बल्कि बार-बार रिवाइज कर पाएंगे। ये बेनिफिट आपको यहाँ पर मिलेगा।
ये मैं दावा करता हूँ कि आप 15 से 20 दिन में चीज़ों को ख़त्म कर लेंगे, कम से कम पाँच से छः बार रिवाइज कर लेंगे, अगर औसतन आप चार से पाँच घंटे भी पढ़ते हो तब भी। तो इसलिए आप लोग अब देर मत करिएगा, अब कहीं और समय ज़ाया मत करिएगा अगर 2022 पीसीएस आपका लक्ष्य है तो। यदि कोई परीक्षा से संबंधित या फॉर्म से संबंधित और कोई डाउट्स हैं आपके मन में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपके डाउट्स देख करके हम अगले वीडियो पर चर्चा करेंगे। अभी के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।